Hello YouTube family, good morning. चलो चलते हैं आज की दिनचर्या में। Welcome to my channel. मैं खड़ी हो चुकी हूँ और करेक्ट पाँच बजे मेरे घर से बाहर का व्यू ऐसा नज़र आ रहा है जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ। उसके बाद में मैं नीचे जाती हूँ, कोले सिलाती हूँ और मेरी चाय को बनाकर तैयार कर लेती हूँ। उसके बाद में मैं मोटर चलाकर ऊपर आ जाती हूँ अपनी चाय लेकर और फिर चाय को मैं साइड में रख देती हूँ। और फिर देखिए बिल्ली का बच्चा कहाँ के ऊपर बैठा हुआ है, मतलब चाय को रख रखा है। और उसके बाद में वो बार बार नीचे कह रहा है कि नीचे आकर मेरे को दूध और रोटी दे दे। बार बार मेरे को नीचे बुला रहा है और मैं नहीं जाती हूँ तो खुद ऊपर आ जाता है। और उसके बाद में फिर मैं उसको चाय और दूध और रोटी दोनों की दोनों चीज़ें देकर आ जाती हूँ। मतलब चाय तो हमने पी थी, ये दूध पीता है, चाय नहीं पीता है ये। और उसके बाद में दीवार के ऊपर आकर आराम से बैठ जाता है। और उसके बाद में मैं फिर दोबारा ऊपर जाती हूँ और पीने का पानी भर देती हूँ, क्योंकि पीने का पानी मैंने नहीं भरा अभी तक। इस बदमाश के साथ में मैं मस्ती करने लग जाती हूँ। देखिए मतलब कैसा मौसम है, बिल्कुल ठंडा ठंडा है, क्योंकि सर्दी एक महीने के बाद में लाया शायद लगता है कि सर्दी शुरू हो जाएँगी। और फिर मैं पीने का पानी भरने लग जाती हूँ ऊपर। नीचे भी अभी तक मैंने नहीं भरा है, पहले मैं ऊपर कंप्लीट भर दूँगी। हाँ, बीच में मैंने चाय पी ली है, क्योंकि मतलब फिर मेरी चाय बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाएगी, क्योंकि वो पतीले के अंदर ही रखी हुई थी, मैंने उसको गिलास के अंदर नहीं डाला था। मतलब मैं चाय को कप में नहीं पीती, हमेशा स्टील के बर्तन में ही पीती हूँ। और उसके बाद में मैं पानी की बोतलें और सुराही भरकर नीचे आ जाती हूँ। मटका मैं चार या पाँच दिन में खाली कर देती हूँ। चार दिन भी हो जाते हैं, तीन दिन भी हो जाते हैं, मतलब काउंट नहीं करती हूँ। लेकिन ये होता है कि जिस दिन मन होता है तीन या चार दिन में, पाँच दिन में, तो मटके को मैं धोकर भर देती हूँ। बाई चांस यदि यूज हो तो ताज़ा पानी रहे। और मतलब ज़्यादातर तो सुराही और बाल मतलब बोतल का ही यूज हो रहा है, ज़्यादा पानी का यूज नहीं हो रहा है। उसके बाद में हम मैं देखिए नीचे जाने लगती हूँ तो गुन्नू के पापा और चेष्टा बाबू दोनों सो रहे हैं। उसके बाद में मैं नीचे आकर मेन गेट के आगे सफाई करने लग जाती हूँ। कल मैंने नहीं की थी, मतलब झाड़ मतलब बाद में तो करती हूँ, पोछा लगाती हूँ तब तो मैं कर देती हूँ, लेकिन आज मैंने कल मैंने पहले नहीं की थी, क्योंकि टंकी भरी नहीं थी, उससे पहले ही पानी चला जाता है, इसलिए मैं नहीं कर पाती हूँ। हाँ, आज पानी चल रहा है और टंकी भरने वाले, क्योंकि कपड़े कल नहीं धोए थे, परसों धोए थे, तो इसलिए मतलब कपड़े मशीन धुपती है, मशीन में कपड़े धुपते हैं, उस दिन टंकी का पानी लगभग खाली हो जाता है। तो उसके बाद में मैं यहाँ से धोना शुरू कर देती हूँ। और पानी चल रहा था तो फिर मैंने सोचा कि मैं बाइक को भी धो देती हूँ, क्योंकि बाइक भी बहुत ज़्यादा मतलब डेली यूज़ होती रहती है, तो बस कभी-कभी मन हो जाता है कि मैं धो देती हूँ। और ज़्यादातर तो मैं जब धोती हूँ जब मतलब टंकी भर जाती है और पानी चल रहा होता है, तो मतलब धो देती हूँ मैं। और फिर उसके बाद में आज संडे है तो गुन्नू को भी स्कूल में नहीं जाना है, मतलब स्कूल में जाना होता है तो भी मतलब ये हो जाता है कि मुझे खाना बनाना है, तो मैं टाल भी कर देती हूँ। लेकिन आज गुन्नू को स्कूल में भी नहीं जाना है तो मतलब आज मैंने बाइक को धोने का डिसाइड कर लिया कि मैं बाइक को धोऊँगी। और ये सारे कपड़े मैंने मतलब गुन्नू के स्कूल से आने के बाद में धोए थे, गुन्नू के पापा के और गुन्नू के दोनों के। और उसके बाद में मैं बाइक को धो देती हूँ। मतलब ज़्यादा मतलब सिर्फ़ सिंपल पानी से धोती हूँ, सर्फ वगैरह का यूज़ नहीं करती हूँ। हाँ मिट्टी वगैरह सारी की सारी बिल्कुल क्लियर उतार देती हूँ। चेष्टा बाबू अभी भी सो रहा है और गुन्नू भी सो रही है मतलब गुन्नू को भी मैंने नहीं जगाया है। गुन्नू अपने आप ही खड़ी होती है, छुट्टी वाले दिन मैं नहीं जगाती हूँ। स्कूल में जाना होता है उस दिन तो मैं उसको करेक्ट छः बजे जगा देती हूँ कि बेटा खड़ी हो ले, स्कूल में जाना है, और नहीं तो मैं नहीं जगाती हूँ। उसके बाद में देखिए कैसा प्यारा प्यारा मौसम हो गया है और मेरी ऊपर की सफ़ाई पूरी कंप्लीट हो गई है। मतलब नीचे की नहीं की है, ऊपर की की है, पूरी की पूरी कंप्लीट हो गई है। और गुन्नू के पापा खड़े हो गए हैं, सिर्फ़ चेष्टा बाबू अकेला सो रहा है। और मतलब गुन्नू के पापा की चारपाई को मैंने साइड में लगा दिया है, क्योंकि पोचा लगाना था तो मैंने उसको साइड में खड़ा कर दिया और नहीं तो मुझे चारपाई के नीचे घुस कर लगाना पड़ता है। और फिर इस टाइम के ऊपर मैं नहा चुकी हूँ और मेरे बाबा की ज्योत बत्ती के अंदर लग गई हूँ। बाबा जी को मैंने नहला दिया है और मैं भी नहा चुकी हूँ। हाँ चाय अभी मैं नीचे जाकर बनाऊँगी मतलब गैस के ऊपर नहीं रख कर आई हूँ। और देखिए मेरी पूजा सूर्य देवता की कंप्लीट हो गई है। ये मेरी तुलसी मैया है जिनकी कि मैंने जल जल अर्पण कर दिया है और ये है मेरे इष्ट देवता। और इष्ट देवता को जल दे रही थी तो मेरा चेष्टा बाबू आकर मेरे को सरप्राइज़ कर देता है क्योंकि वो खड़ा हो जाता है। और फिर कहता है कि मम्मा चाय और बूजी मतलब फीडिंग करा दो और मेरे को चाय पिला दो मतलब ये दोनों काम करा दो। फिर मैं चाय बना कर लेकर आ जाती हूँ और मतलब मेरी जोत बत्ती पूरी कंप्लीट हो जाती है, फिर मैं नीचे जाती हूँ और चाय को बना कर लेकर आ जाती हूँ। फिर मैं पिलाती हूँ चेष्टा बाबू को चाय और बाबा जी को चाय मतलब देखिए चेष्टा बाबू आ गया है। मतलब ये और गुन्नू भी खड़ी हो गई थी, अपने आप ही खड़ी हो गई थी, मैंने नहीं खड़ा किया था उसको, अपने आप ही हो गई थी। मतलब हम तीनों माँ बेटी आज ऊपर ही हैं। चेष्टा बाबू ये रहा गुन्नू मतलब टॉयलेट के अंदर गई हुई है तो थोड़ी देर में वो भी बाहर आ जाती है। वो मतलब मेरे पास से निकल कर चली जाती है, क्योंकि मैं जोत कर रही थी तो उसको पता है कि मम्मी बीच में नहीं बोलेगी तो वो निकल चली जाती है। हाँ तो चेष्टा बाबू खुश हो रहा है कि माँ अंदर है, वो गुन्नू को माँ कहती है, कभी भी मतलब जीजी नहीं बोलती है, नहीं उसको नाम लेकर बुलाती है। चाय पीने के बाद में मैं सीढ़ियों में झाड़ू लगाती हुई नीचे आ जाती हूँ। चेष्टा बाबू भी नीचे आ रहा है, सीढ़ियों में बैठा हुआ है, कह रही कि मम्मा मैं आज खड़े होकर नहीं आऊँगी, बैठ कर आऊँगी। मतलब वो बार बार बैठने के लिए कह रही कि मम्मा मैं बैठ कर आऊँगी। तो मैं सीढ़ियों में पहले झाड़ू फटाफट लगा देती हूँ कि चेष्टा बाबू बैठ कर आएगा, क्योंकि सीढ़ियों में कचरा था। और उसके बाद में चेष्टा बाबू देखिए और ये टाइम मतलब हम नीचे आ जाते हैं, फिर नीचे का पूरा का पूरा काम कंप्लीट कर देते हैं। और इस टाइम के ऊपर मतलब सिर्फ झाड़ू लगाया है, पोछा नहीं लगाया है, बर्तन साफ़ कर दिए हैं। पोछा मैं बाद में लगाऊंगी क्योंकि चेष्टा बाबू ने खाना नहीं खाया, तो मैं सोचती हूँ कि मैं खाना खाऊंगी तो मेरे साथ में वो खाना खा लेगी थोड़ा बहुत। तो हम दोनों माँ बेटी चल देते हैं खाना खाने के लिए। दो नहीं है, हम तीन हैं, क्योंकि चेष्टा बाबू का बाबूजी भी साथ में है। मतलब वो उसको ऊपर लेकर जा रही है और सीढ़ियों में देखिए इसको चोट लग जाती है, तो बार बार सीढ़ियों को मार रही है कि तूने बाबूजी को मार दिया। और उसके बाद में देखिए बाबा जी को खाना दे दिया है, मेरा बाबू आ गया है और थोड़ा सा खाना खाता है, ज़्यादा नहीं खाता है ये। और इस टाइम के ऊपर मैंने पूरी सफाई कंप्लीट कर दी है। और फिर गुन्नू कहती कि मम्मा कमरे के अंदर मतलब आवाज़ आ रही है, तो हम मैं आती हूँ और फिर मैं दिखाती हूँ आपको कि क्या है। यह है चिड़िया का बिल्कुल छोटा सा बच्चा, मतलब कितना बताऊँ आपको, चुईया का बच्चा होता है ना उस जितने साइज़ का है बिल्कुल ये, बिल्कुल प्यारा सा। मतलब ये पता नहीं कैसे करके कमरे के अंदर एंटर हो गया है और इसको रास्ता नहीं मिल रहा है। गुन्नू कह रही है हाथ से पकड़ कर बाहर कर दो, मैं इसको कैसे पकड़ूं बताओ, बेचारा पहले से इतना डरा हुआ है ये हद से ज़्यादा। तो फिर ये काफ़ी देर तक मतलब KAI GHANTO तक ये कमरे के अंदर रहता है। मतलब मैं और चेष्टा बाबू सो भी जाते हैं, खड़े भी हो जाते हैं, चाय भी बना लेते हैं, चाय पी भी लेते हैं, तब तक ये इसी कमरे के अंदर रहता है बेचारा। और कमरे को हम बंद कर देते हैं क्योंकि ये निकल नहीं रहा था। मतलब जब तक हम कमरे में थे तो कमरा खुला था, लेकिन फिर भी ये चक्कर ही काट रहा था, कभी गाटर के ऊपर कभी पंखे के ऊपर, मतलब ऐसे करके बैठ रहा था, लेकिन जब बाहर नहीं का रास्ता इसको नज़र नहीं आ रहा था। हाँ, हम बाहर जा रहे थे तो हम मैं गेट को बंद कर देती थी। क्यों? क्योंकि बिल्ली का बच्चा आ जाएगा और मतलब यदि ये नीचे दिख गया तो बिल्ली का बच्चा इसको खा जाएगा। ये तो मेरे को पक्का पता है कि बिल्ली का बच्चा इसको खा जाएगा, इसलिए मैं गेट को बंद करके जा रही थी। और उसके बाद में एट लीस्ट में ये KAI GHANTO के बाद में इसको आज़ादी मिलती है बेचारे को। और फिर वो भी मतलब वो गेट के ऊपर बैठ जाता है तो फिर मैं ही उसको थोड़ा बहुत हिलाती हूँ, फिर वो बाहर निकलता है। मतलब काफ़ी घंटों के बाद में उसको बाहर का व्यू नज़र आता है। फिर तब तक तो हो सकता है इसकी माँ भी पता नहीं कहाँ चली गई होगी। मतलब बस इसी चिंता में कि मतलब पता नहीं इसकी मम्मी मिलेगी या नहीं मिलेगी। और उसके बाद में ये KAI GHANTO के बाद में मतलब कमरे से बाहर निकलता है और वो भी मैं निकालती हूँ, मतलब ये नहीं कहती हाथ पकड़ के निकालती हूँ, वो दरवाजे पर आकर बैठ जाता है। तो मतलब मैंने सोचा कभी फिर अंदर ना आ जाए तो मैं उसको बाहर की तरफ कर देती हूँ कि वो बाहर चला जाएगा। और इसके बीच में देखिए चेष्टा बाबू खेल रहा है घोड़े के साथ में, और गुन्नू की जो मतलब मेडिसिन है उन सबको फैला कर बैठ जाता है कि माँ की दवाई है। मतलब उनके साथ में भी काफ़ी देर तक खेलता रहता है ये बदमाश।
मतलब गुन्नू और इसके बचपन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा। मतलब दोनों के दोनों अपोजिट साइड हैं, एक एक्टिव है एक लेजी है, मतलब दोनों के दोनों, हाँ दोनों के दोनों हैं बहुत अच्छे। यहाँ पर ये गुन्नू की दवाई को फैला कर बैठी हुई है कि ये माँ की दवाई है, माँ को मैं दे दूँगी। मतलब उसको हमेशा वो माँ ही बोलती है। और कैप पहन रखी है और आज कई महीनों के बाद में उसने घोड़े का यूज़ किया। मतलब वो डेली हर खिलौने के साथ में नहीं खेलती है। हाँ बाबूजी हो गया और टायर वाला बाबूजी हो गया, इन दो के साथ में तो लगभग खेलती रहती है। और खिलौने के साथ में बहुत कम खेलती है, डोल वगैरह हो गए हो इनके साथ में। हाँ कल मेरे बाबूजी ने थोड़ा फ़ोन लिया और आज भी मैंने उसे अभी तक सिर्फ थोड़ी देर के लिए ही फ़ोन लेने दिया है, बाकी देर नहीं लेने दिया है। ये है मेरी शाम की चाय जो कि मैंने बाबा जी को दे दी है। और देखिए बिल्ली मतलब चिड़िया का बच्चा अभी भी यहीं पर ही घूम रहा है। मैंने कहा था चिड़िया का बच्चा चाय पीने के बाद तक यहीं पर था। तो देखिए ऐसे करके ये मतलब अब फिर गेट के ऊपर जाके बैठने की कोशिश करता है, फिर गेट के ऊपर बैठ जाता है और फिर मैं उसको बाहर की बाहर की तरफ मैं कह देती, मतलब ऐसे करके हिला देती हूँ तो थोड़ा सा बाहर की तरफ उड़ जाता है। मतलब आखिर में कई घंटों में बेचारे को आज़ादी मिलती है। मतलब कि हमने कैद नहीं कर रखा था, ये अपने आप आता है और लेकिन हम इसको हाथ से पकड़कर बाहर नहीं निकाल सकते थे क्योंकि बहुत छोटा था और ऊपर से डरा हुआ था बहुत बुरी तरह से। देखिए मैं इसको ऐसे करके बाहर निकालती हूँ कि बेचारा आराम से फिर देखिए यहाँ बहुत ठंडी हवा चल रही है आज। और मैं ये कह रही हूँ कि भाई अंदर मत आ, तो बाहर उड़। और गेट को बार बार बंद करने की कोशिश कर रही हूँ कि वो अंदर नहीं आए, क्योंकि अंदर आएगा तो फिर से वो कैद बन जाएगा। और फिर देखिए फिर वो दीवार के ऊपर जाकर बैठ जाता है। आखिर में वो जब दीवार पर बैठ जाता है फिर मैं सोचती हूँ बेचारे को मतलब चाय रोटी और पानी दे देती हूँ, लेकिन अंदर भी देती हूँ लेकिन अंदर नहीं खाता, वो उड़ जा रहा था। लेकिन बाहर आने के बाद में उसने थोड़ा बहुत सिर्फ थोड़ा सा पानी पिया, दो सिप, ज़्यादा नहीं पी है। मैं ये कहूँ कि उसने बहुत ज़्यादा खाना खाया पिया नहीं, इसने कुछ भी नहीं किया, इसने सिर्फ दो घूंट पानी पी थी, रोटी नहीं खाई, क्योंकि अभी ये छोटा बच्चा है, हो सकता है इसको रोटी खानी नहीं आती होगी। लेकिन हाँ थोड़ा सा पानी ज़रूर पीता है ये, जब जैसे इसकी माँ इसको मुंह में देती है ऐसे करके मुंह खोल रहा था तो सिर्फ दो घूंट मतलब इसकी इसकी दो घूंट ही पानी पीता है और फिर आखिर में ये उड़ जाता है। फिर मैं काफ़ी घंटों तक उस पेड़ की तरफ देखती रहती हूँ कि वो दिख मतलब दिखाई दे, सुनाई दे। आवाज़ तो उसकी आ रही थी लेकिन वो दिखाई कहीं नहीं दे रहा था, क्योंकि पेड़ इतना बड़ा हो गया तो कहाँ से दिखाई देगा, उसकी आवाज़ ही आवाज़ ही सुनाई दे रही थी मेरे को। हाँ पता नहीं अब वो कैसा है, मतलब उसके जाने के बाद में बहुत अजीब लगा कि देख चला गया बेचारा, लेकिन हम उसको पाल भी नहीं सकते, कैसे पाल सकते, बेचारा छोटा सा तो कैसे पालेंगे उसको।
और फिर उसको खाने का भी नहीं पता क्या खाना है क्या नहीं। हाँ इतना और क्या पता खाएगा भी या नहीं खाएगा। देखिए मैं उसको रोटी देने की कोशिश करती हूँ, लेकिन वो निकाल देता है मतलब उससे नहीं खाई जाती है रोटी। और फिर थोड़ा सा इसको पानी पिलाती हूँ कि ले भाई पानी पी ले। और इसको मतलब ऐसी प्लेन प्लेट में ही लेकर आती हूँ मैं, यदि कटोरी में लेकर आएगी तो हो सकता है इसकी चोंच नहीं डूबेगी। तो मैं इसको बिल्कुल प्लेन कर मतलब बर्तन के अंदर ही पानी लेकर आती हूँ ताकि ये पी ले। क्योंकि मतलब गिलास वगैरह में या उसमें लेकर आती है तो क्या पता इसका मुँह जाता या नहीं जाता, बहुत छोटा ये। और मैं चेष्टा बाबू और बाबूजी तीनों के तीनों उसको देख रहे हैं कि ये क्या कर रहा है। मतलब थोड़ा बहुत पानी पीता बेचारा, सिर्फ दो सिरप, और फिर वो उड़ जाता है। बाद में बहुत याद आती है बेचारे की, बहुत ज़्यादा, क्योंकि पूरे दिन दोपहर में मतलब KAI GHANTO KE BAAD में बेचारे को सिर्फ दो घूंट पानी मिलता है। और फिर इस पेड़ के ऊपर जाकर वो बैठ जाता है। KAI GHANTON तक मैं उसकी आवाज़ को सुनती रहती हूँ। अब पता नहीं मतलब अब तो रात को तो आवाज़ उसकी आ नहीं रही है, लेकिन पता नहीं उसकी मम्मी के पास वो पहुँचा या नहीं पहुँचा। और मेरा बाबूजी फिर बैठ कर चलने लग गया है और मतलब ऐसे करके कह रहा है कि मम्मा आज मैं बैठ कर ही चलूँगा। मतलब पहले भी बैठ कर चल रहा था, अब भी बैठ कर चल रहा है ये। उसके बाद में बिल्ली आ जाती है और वो खा रही है जो चिड़िया के बच्चे के लिए रोटियां रख रखी थी वो, कि चिड़िया का बच्चा टेबल पर बैठकर रोटियां खा लेगा। तो पानी को तो मैंने बाहर दे दिया था उसको, लेकिन रोटियां बची हुई थी तो उसको खा रहा है। और बिल्ली का बच्चा अपनी माँ के पास जाने की कोशिश कर रहा है कि वो अपनी माँ के पास चला जाए, लेकिन उसकी माँ उसको मतलब अपने पास आने नहीं देती, पता नहीं मतलब बहुत दूर करती जा रही है इसको। नहीं तो पहले हमेशा इसकी गर्दन के ऊपर बैठा रहता था, मतलब बहुत मस्ती करता था बेचारा। धीरे धीरे करके आपको मेरी वीडियो में उसकी क्लिप ज़रूर नज़र आएंगी, देखते रहना। और देखिए मतलब अब ये बिल्कुल नज़रअंदाज करती जा रही है, इसको खाने भी नहीं, साथ में नहीं खाने देती है। और इतना सारा सामान मेरा बाबूजी ने रात को फैला रखा है और आज हमने इतना सब कुछ किया। और बिल्ली का बच्चा रात को फिर आ जाता है और फिर करता है अपनी मस्ती। ओके फ्रेंड्स, कल फिर मिलते हैं एक नई मस्ती नए ब्लॉग के साथ में।